हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब। आज मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही इजी तरीके से आप अपने बालों को लंबा, घना और काला कैसे कर सकते हो वो बताऊंगी। तो ये रेमेडी आपके लिए होने वाली है। आपके बाल भी इसी तरीके से बहुत ही अच्छी तरीके से आपके बालों का भी इस तरीके से जूड़ा बनने लगेगा। बाल आपके बहुत ही ज़्यादा लंबे, काले और घने हो जाएंगे। अगर आपके बाल ना झड़ते हैं, हेयर फॉल की प्रॉब्लम है, तो सभी प्रॉब्लम का एक ही वीडियो में सॉल्यूशन होने वाला है। तो वीडियो में अंत तक बने रहेगा, एंडिंग एंडिंग तक बने रहेगा आप, और फिर आप देखिएगा कितने अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे इस रेमेडी को देखने से ही, क्योंकि आप इसको देखोगे तो ट्राई ज़रूर ही करोगे। मैं आपको ये श्योर करवाती हूँ, क्योंकि ये रेमेडी बहुत ही अच्छी होती है। लौंग का मैंने काफ़ी सारे कई वीडियोस डाल रखे हैं। मैंने नॉर्मली ना उनके सीरम के वीडियो डाल रखे हैं। सीरम मतलब जो लौंग का पानी होता है ना, जिसको आप बोलते हो, उसके मैंने कई सारे वीडियोज़ डाल रखे हैं और उन्हों उन वीडियोज़ में आपने बहुत सारा प्यार भी दिया है। बट मैं ये वीडियो आपके लिए ना आज बहुत ही ईजी तरीके से आप कैसे बिल्कुल झट से और तुरंत तरीके से ना आप कैसे अपने बालों को मसाज कर सकते हैं ये लौंग से और बहुत ही आसान तरीके से बालों को बढ़ा सकते हैं वो बताऊंगी। तो ये रेमेडी ना बहुत ही अच्छी होने वाली है। तो इसमें मैं आपको सीरम बनाना तो नहीं बताऊंगी, बट मैं आपको एक ऐसा पेस्ट बनाना बताऊंगी लौंग से, जिसको आप बनाकर ना अपने बालों की लंबाई ना तीन गुना बढ़ा सकते हो। बहुत ही आसान तरीके से ये लंबाई बढ़ाता है लौंग, जो मैंने आपको दिखाई है वो। लौंग नॉर्मली ना सभी के घर में अवेलेबल होती है, क्योंकि लौंग ना चाय में भी हम डालकर पीते हैं जब हमारे को ज़ुकाम या खांसी हो जाती है तो। और नॉर्मली लौंग का पानी पीने से आपकी बॉडी भी बहुत ही अच्छी तरीके से सर्कुलेट करती है। नॉर्मली वेट लॉस भी होता है लौंग के पानी से पीने पीने के बाद, और ये बालों को भी काला करने में मदद करती है। तो लौंग के मैंने आपको काफ़ी सारे फ़ायदे बता दिए, बट इसको मैंने आपको बताया तो नहीं कि आपको बालों में क्या क्या फ़ायदे करेगी। तो आपके बाल लंबे करेगी, काले करेगी, घने करेगी लौंग अगर आपने इस तरीके से यूज़ कर लिया तो। तो अब लौंग को ले लेना है और फिर अच्छी तरीके से अदरक कूटने वाले में ना अच्छी तरीके से लौंग को कूट लेना है। इसका बिल्कुल आपको क्रम्बल वाला पेस्ट बना लेना है, मतलब ज़्यादा ये बारीक भी नहीं होना चाहिए, मतलब बारीक ऐसे पाउडर फॉर्म में आपको नहीं करना है। और नॉर्मली आपको आप इसको पीसो ना तब इस चीज़ का ध्यान रखना है कि ये पिस भी जाए, ऐसा ये ऐसा पेस्ट बनाना जो अच्छी तरीके से किसी भी पेस्ट के साथ मिल भी जाए, और ऐसा पाउडर भी नहीं बनाना है कि आपके बालों में जाते ही ये बहुत ही अच्छी तरीके से चिपक जाए, तो ऐसा भी बिल्कुल नहीं बनाना है आपको। लौंग के थोड़ा सा हम क्रम्बल ही रखेंगे, थोड़ा सा इस तरीके से मोटे टुकड़ों में रखेंगे, तो आपको पीस लेना है। और अब ना मैं आपको बता देती हूँ लौंग को आपको यूज़ किस तरीके से करना है। तो ये रेमेडी आपको ना नॉर्मली मैं सीरम भी जो मैंने पहले वीडियोस में आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगी, वहाँ पे जाके आपको देख लेना है। और नॉर्मली आप चैनल पे जाके विजिट कर सकते हो। तो सीरम तो आपको यूज़ करनी है लौंग की। तो लौंग में एक ऐसी ताकत होती है जिससे आपके बाल ना, जिसके बाल बढ़ते भी नहीं है, जो मतलब टकला ही हो चुका है हद से ज़्यादा, उसके भी बाल आने लगते हैं अगर आपने लौंग का सही तरीके से यूज़ कर लिया तो। और ये मैं नहीं बता रही हूँ, कई ज़मानों से, मतलब ज़माने क्या, दादी नानी भी हमारी यही यूज़ करती हैं। आप एक बार पूछिएगा जाकर उनसे। अभी ना हम नई जनरेशन के हैं तो हमारे को पता नहीं होता है, बट ये ना नॉर्मली मेरी दादी का ही नुस्खा है, तो आप इसको ट्राई कर सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से।
और ये एक ऐसा नुस्खा है जिससे आपको ना कोई मतलब रिएक्शन तो होगा ही नहीं, क्योंकि नॉर्मल चीज़ है, लौंग एक ऐसी चीज़ है जिससे कोई एक्शन भी नहीं होगा, कोई रिएक्शन भी नहीं होगा, केवल आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से मैंने लौंग को ना पीस लिया है, तो इस तरीके से मैंने क्रम्बल कर लिया, अच्छी तरीके से पीस लिया है। तो अभी इसको लौंग को ले लेना आपको। लौंग बाल बढ़ाने में बहुत ही मदद करती है, मैं अभी भी आपको बता देती हूँ। अगर आपके सर्दी खांसी ज़ुकाम भी हो ना तो भी आप लौंग की चाय बनाकर पी लीजिएगा, बहुत ही फ़ायदा करेगी। ये मैंने आपको एडिशनल चीज़ बताई है लौंग के बारे में, पता तो सबको ही होगा, जिसको नहीं पता उसको बता देती हूँ मैं। और अभी मैंने ले लिया नारियल का तेल। तो नारियल के तेल के तो मैं जितने फ़ायदे आपको बताने लगी ना उतने ही कम होंगे, क्योंकि नारियल का तेल आपको पता है कि आपके बालों को काला करता है, बहुत ही स्मूथ करता है बालों की, बालों की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाता है, मतलब आपके बाल ना टूटते नहीं हैं और ना ही झड़ते हैं अगर आप इस तरीके से नारियल का तेल यूज़ करते हो। तो नॉर्मली नारियल का तेल यूज़ करते हो तो एक चीज़ ये भी मिला लो और फिर लगा कर देखना। तो ये ना मैंने ऐसा पेस्ट बनाया जिसको आपको ना अपने बालों में चार से पाँच घंटे के लिए लगा लेना और फिर धुल लेना। चार से पाँच घंटे ज़्यादा हो रहे हैं तो दो तीन घंटों में तो आपको धुल लेना है। अब मैं आपको बताती हूँ तो किस तरीके से, तो आप नॉर्मली आठ नौ बजे लगाइए बालों में अपने, मसाज करिए इस रेमेडी की, और फिर आप ना तीन तीन चार बजे तो ज़्यादा हो जाएगा, बट आप ना ग्यारह बारह बजे तक अपने बाल वॉश कर लीजिए। इस तरीके से आपको इसको ट्राई करना है। हफ्ते में दो बार ट्राई करके देखिएगा, जितनी भी गंदगी होगी ना आपके बालों की वो भी निकलेगी, और जिस तरीके से स्काल्प साफ़ होगा तो बालों की ग्रोथ तो बढ़नी स्टार्ट हो ही जाएगी ना। और अब इसमें मैंने नींबू डाला था, नींबू इसलिए डाला क्योंकि अभी सर्दी है और सर्दियों में ना बहुत ही लोगों को डैंड्रफ की प्रॉब्लम से डैंड्रफ की प्रॉब्लम से सामना करना पड़ रहा है, फेस करनी पड़ रही है प्रॉब्लम को डैंड्रफ की। और डैंड्रफ की ऐसी प्रॉब्लम होती है कि आप कहीं भी जाते भी हो ना तो सबसे पहले ना सर ही नोटिस करते हैं सबके सब, और इतना गंदा लगता है ना डैंड्रफ की प्रॉब्लम। मेरे तो नहीं है बट मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड्स के हैं, तो उनको मैंने यही ट्राई करने के लिए बताया। और नॉर्मली अगर आपके डैंड्रफ ज़्यादा ही है ना तो ये रेमेडी तो बाल लंबे और घने करने के लिए मैंने बनाई है, बट आपके अगर डैंड्रफ ज़्यादा ही है ना तो आप ना क्या कर सकते हो, दही लीजिए, दही में आपको डालना है नींबू, नींबू डालने के बाद थोड़ा सा एलोवेरा जेल डालेगा, मिक्सअप करके अच्छी तरीके से फिर आपको बालों में लगा लेना। तो उसकी भी आपको अगर डिटेल वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बोल सकते हैं, मैं उसकी भी आपको वीडियो लाने की ज़रूर कोशिश करूँगी। बट ये रेमेडी में ना मैंने नींबू इसलिए डाला गया ताकि आपकी जो डैंड्रफ की प्रॉब्लम है ना उसको भी आप सॉल्व कर सको। और नींबू अगर आपके थोड़ा सा ज़्यादा मतलब किसी किसी की इन्फेक्शन हो जाता है नींबू से, इन्फेक्शन तो क्या किसी किसी को मतलब एलर्जी होती है, कुछ ज़्यादा ही सेंसिटिव स्किन होती है, तो वो लोग थोड़ा सा ही नींबू यूज़ कर सकते हो या नींबू को स्किप कर सकते हो। बट जो लोग मेरी तरह देसी, उनके कुछ मतलब नुकसान ही नहीं करते, चाहे कुछ भी लगा लो, तो वैसे वाले ना नींबू यूज़ कर सकते हैं। बट नींबू ना ज़्यादातर यूज़ करती हैं, और आपकी मम्मी तो आपके ज़रूरी मालिश करती होंगी, नींबू की मसाज ज़रूर करती होंगी, क्योंकि नींबू और दही की अगर मैं बता रही हूँ, ये तो एडिशनल मैं आपको बता रही हूँ, दही और नींबू की मसाज करते हो ना तो बहुत ही ईजी तरीके से डैंड्रफ गायब हो जाता है आपके सर से, और बहुत ईजी तरीके से आपके बाल भी शाइनी दिखते हैं। वो आपको अगर आप बहुत ही ईजी तरीके से शाइन बाल करवाने हो और आपके बालों को स्मूथ करवाने हो वो यूज़ कर सकते हो। बट ये रेमेडी लगाओगे ना तो आपके बाल, इसको क्या करना है मैं बता देती हूँ। अभी ये वाइट वाइट क्यों हो गया ये भी मैं बता देती हूँ, क्योंकि अभी सर्दियों का टाइम आपको पता है कि नारियल तेल ऐसी चीज़ है जो दो सेकंड में तो हमारा जम जाता है। तो मैंने तो उसको थोड़ा गर्म किया था इसीलिए इस तरीके से मेल्टेड आपको पहले दिखा होगा, बट ये अभी थोड़ा सा जम चुका है, तो इसको थोड़ा सा आपको गर्म कर लेना है इस तेल को, और फिर आपको बालों में मसाज करनी है, दो तीन घंटों के लिए रखना है, फिर बालों को वॉश कर देना है। हफ्ते में दो बार ट्राई करना है, रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छे देखने।